सबी दश्कों को मेरा नमस्कार कैसे वा आप सभी लोग एक नया वर्काउट वीडियो लेकि आपके सामने फिर हाजिर है और जैसा कि आप देख रहे हैं आज का वीडियो हम बनाने वाले हैं आउट्डोर में और ये वीडियो होगा 20 मिनेट्स मौनिंग वर्काउट फॉर फा नहीं करेंगे और हाँ आप कोई एक्सक्यूज नहीं दे पाओगे क्योंकि कोई जिम की जरुवत नहीं है किसी भी एक्क्यूप्मेंट की जरुवत नहीं पड़ेगी आज की वाक आउट वीडियो में लेट्स गेट स्टार्टेड़ अज पर एक्सरसाइज हम करेंगे हाई पर एक्सरसाइज समझाओ उससे पहले में आपको बता जिता हूँ कि जितनी भी एक्सरसाइज में आपको दूंगा वो बिल्कुल सिंपल एक्सराइज होंगी बट मेरा आपसे वादा है कि अगर आप चार से छे हफते करोगे लगातार तो आपको बहुत बेनिफिट होगा फूर्स एक्सरसाइज के लिए आप हाथ यहाँ पर भी रख सकते हैं या सामने भी रख सकते हैं और आपको गया करना है है एक नी को लिफ्क करना है निचल आना और दूसरी को, बस आपको धियार नखना है कि आपको बहुत जादा जर्ख नहीं वार्ना तो ऐसे नहीं कर सकते तो, सेंपल हाथ यहां रखे और और बहुत जादा फास्ट करने के ज़रूरत नहीं है स्लो करो जब भी नी ऊपर आता है तो breathe out करने आपको बस दिहान रखें जब भी आप leg को raise करते हो तो आपकी जो AD है वो पीछे के तरफ नहीं जानी कि ऐसे सामने जाए इस तरीके से और आपको 20 with each leg करने है वो आपका 1 set होगा और आप 2 से 3 set जरूर करो second exercise आपकी lower body के लिए बहुत effective होगी exercise का नाम है डंड बैठक अब इसको कैसे करते है modern time में बहुत सारे लोग इसको नहीं करते बट पैरों को wide कर लेंगे यानि shoulder width उसके बाद सास भरो सास भरा नीचे गए उपर आके आपको सास खोड़ना है तो basically सास जब आप भरते हो तब आपको नीचे बैठना है उपर आने के बाद सास भाहर छोड़ना है और हाथ आपके इस तरीके से चलेंगे मैं आपको flow में तीन repetition करके दिखाता हूँ इस तरीके से बट लेट से अगर आप ये नहीं कर सकते तो आप simple पैर उसी तरह रखके हाथ सामने और squat परफॉर्म करो ground के parallel बैठो एक second के लिए hold करो वापस आओ breathe out ये है अगर आप डंड बैठक नहीं कर सकते डंड बैठक करो या squat आपको number of repetition एक सेट में 12 से 15 करने है और 3 सेट next exercise पर जाने से पहले मैं ये clear कर देता हूँ कि इस वीडियो को आप लड़का हो या लड़की कोई भी follow कर सकता है थर्ड नंबर के exercise जो मैं दे रहा हूँ आपको वो आपकी core strength को बहुत बहतर कर देगी और आपकी tummy area को कम करेगी exercise का नाम है mountain climbing but करने के अपने अपने तरीके हैं आपको हाथ इस तरीके रखने है basically आपको plank position में आ जाना है इस तरीके से उसके बाद आप एक नीग को अंदर की तरफ लाएंगे breathe out करेंगे वापस and same दूसरे पैट से इस तरीके से but जैसे जैसे आपको इस exercise की practice हो जाएगी तो इसको आप फास्ट भी कर सकते हो थोड़ा ऐसे but start with slow जब भी नहीं अंदर आता है तो आप abs को squeeze कर नहीं कोशिश करो number of repetition जो होंगे आपके वो होंगे 20 भी दीच लेग यानि 20 इस पैर से बीस इस पैर से वो होगा आपका एक सेट और आपको अगेन दो से तीन सेट करने हैं फोर्थ exercise हम करेंगे push-ups जो कि आपकी upper body toning के लिए बहुत अच्छी exercise है वो फिर chest हो आपके shoulder आपके arms करके मैं आपको दिखाता हूं सेम जिस तरीके से हमने last exercise की थी उसी position में आ जाएंगे इस तरीके से बस आपको ध्यान रखना है आपकी lower back बहुत जादा नीचे या बहुत जादा उपर नीचे इसके बाद आप आप slowly नीचे जाएंगे and just make sure कि आपकी जो chest है वो आपके दोनों हाथ के बीच में आ नीचे है आप breathe out वापस नीचे जाओ and up बहुत ही stable होगे करने आपको बट क्योंकि हम beginners के लिए बना रहे हैं तो अगर आप full push-ups perform नहीं कर पाओगे तो आपको बस कुछ नहीं करना knees को इस तरीके से रखना है toes cross and exercise को थोड़ा easy बना ले बट हाँ जब आपको knee push-ups की practice अच्छी हो जाए तो आप फिर normal push-ups पर ही आए number of repetition मैं आपसे expect करूँगा कि आप 10 से शुरू करो दीर दीर बारा पंदरा तक जाओ और three sets fifth exercise हम करेंगे jumping jacks आप सभी लोगोंने school में इस exercise को जरूर perform किया होगा जैसे ही आपके दोनों पैर भार जाएंगे वैसी हाथ उपर simple 20 करने है चलो one two three make sure आपके हाथ उपर जाएं five six seven eight nine 10 11 12 13 14 15 five more 17 18 19 20 यह exercise आपका हाटेट बढ़ाएगी यह नहीं आपको fat loss करने में help मिलेगी तीन सेट करने आपको next exercise पर जाने से पहले एक advice आपको और दूंगा आप अपना टाइमर साथ में रखना पूरी exercise परफॉर्म करने में और आपका एक टार्गेट होना चाहिए कि पूरी exercise आपकी बीस से बाइस मिनिट में खतम हो जानी चाहिए छटे नंबर की जो exercise कर रहा हूं वो है एब्स के लिए सबसे बढ़िया exercise leg raises जिसके लिए आपको lie down करना पड़ेगा सीधे लेट जाए बिलकुल ठीक है दोनों हाथ जो है वो थोड़े hips के नीचे रख ले ठीक है नी स्ट्रेट नी रहेगी थोड़ी सी बेंड रहेगी so that आपके lower back में strain नाए ठीक है पैरों को मिला ले और लिफ्ट करें बस यहां पर ध्यान रखे कि बहुत जादा लिफ्ट नहीं गरना means आपके hips जो है वो फ्लोर पर टाच रहेंगे हमेशा यहां से हम करेंगे जब भी लेग लिफ्ट करेंगे तो breathe out अराम से नीचे लेके जाए बस ध्यान रहे कि जर्क ना मारें और आप मेरी गर्दन देख रहे हैं तो आप ऐसे भी रख सकते हो या फिर आप नीचे भी रख सकते हो जैसे आप comfortable हो ठीक है और आप focus करो पूरे abs area को number of repetition एक set में आपको करने है 20 बट अगर आप 20 नहीं कर पाओगे try करो 12 then 15 then 20 और आपको 20 20 के 2 set करने है सेवन्थ exercise हम करेंगे butt kick यह exercise आपके hips को यानि glutes और hamstring को strengthening के साथ साथ एक अच्छी shape देगी बट करने का तरीका है क्योंकि हमें jumping बहुत जादा नहीं करनी तो आपको क्या करना है बस दोनों हाथों को कमर पर अखलें अब यहां से आप अपनी एक नी को बेंट करेंगे यानि बोडी को दूसरे लेग पर ट्रांसफर करेंगे इस तरीके से वापस एंदेन फिर दूसरे पैर से मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है वो ऐसे कि करते हैं ऐसे नहीं करना आपको जंपिंग नहीं करनी सिंपल बैट करते हुए सबसे मेन भात है जो आपकी नी जो है वह आगे नहीं आने यानि पीछे के तरफ जाने जिए फोकस करो स्क्वीज करने पर हम्स्ट्रिंग को ब्रीद आउट जब भी आपके करते हो ब्रीद आउट उससे क्या होगा उससे आपका मसल अच्छे से काम करेगा आपको एक्सरसाइज समझ में आई हो नमबर ऑफ रेपेटिशन बीस इसपैर से और बीस इसपैर से वह आपका होगा एक सेट और आपको दो से तीन सेट परफॉर्म करने है आउट डोर एक्सरसाइज करने का अपना ही मजा है फ्रेश एयर है पहुत अच्छा लग रहा है टोनिंग भी करेगा करने के लिए आपको अपनी एल्बोज और टोस पर इस तरीके से पैरलली होल्ड करना है यहां से आप अपने हात्तों पर आजाएंगे इस तरीके से और कंटीन्यू करेंगे मीन्स लो प्लांक एंदेन हाई प्लांक नॉमल ब्रीधिंग करते रहें नंबर ओफ रेपिटेशन जो आपको काउंट करने है तो जब आप लो प्लांक से हाई प्लांक पर आते हो वो आपका एक रेपिटेशन होगा आपको 15 से 20 रेपिटेशन करने है और 2 से 3 से नाइन्थ एक्सरसाइज हम करेंगे बर्पी बहुत अच्छी एक्सरसाइज है आपको दिखाऊंगा बट जब आप मतब स्टेप बर्पी अच्छे से करने लगेंगे एजी हो जाएगी आपके तो आप नॉर्मल वर्पी पर चले जाना वो भी मैं आपको करके दिखाऊंगा स्टेप बर्पी के लिए आपको सीधा खड़ा होना है गुटने बेंट कर ले और हात इस तरीके से रखे और यहां से आप एक पैर पीछे लाए ठीक है फिर दूसरा पीछे लाए और फिर नीचे चले जाएं नीचे जाने के बाद दोनों हातों से उपर आएंगे एड जम करेंगे प्रीद आॉट ठीक है एक बार और करके दिखाता हूँ हम सीदे एक पैर पीछे, दूसरा पीछे, ठीक है, नीचे गए, हाँ छोड़े, फिर उपर आए, और जंप करा, और सीधे खड़े होगे, यह है, स्टेप बर्पिया वगर नॉर्मल करने आपको, तो आप कैसे करेंगे? दन, टेन करनी है आपको, एक सेट में, और नंबर आफ सेट, टू तू तू थ्वी, टेन्थ एंड लास्ट एक्सरसाइज कर रहे हैं, अगेन आप्स के लिए, क्रँचेज, करने के लिए आपको, नॉर्मल फ्लोर पे लेटना है, इस ऐसे, ठीक है, पैर आपके ऐसे रहेंगे, नीबेंड, और दोनों हाथ आपके, सेर के पीछे रहेंगे, और यहां से आप ऊपर आएंगे, और जब आप इतना आ जाएं, तो आप ब्रीद आउट करें, और आपको स्कुईज करें, और फिर आराम से नीचे चले जाएं, बस ध्यान रहें कि पूरा नीचे नी जा सकते, इस से नीचे नी जाना आपको, ब्रीद आउट, जितना हो सकता है, आप्स मुसल को स्कुईज करो, ट्विंटी रैपिटेशन करने एक सेट में, बट कहीं बार क्या होता है, इस तरीके करना थोड़ा इजी हो जाता है, तो आप, दोनों पैर हवा में, और हाथ पीछे, यह वाले क्रांचिस कर सकते हैं, आप, लेग लिफ्ट करके करो, या नॉर्मल, ट्विंटी करने की कोशिस जरूर करना एक सेट में, और क्योंकि लास्ट एक सेट है, तो तीन सेट आप परफॉर्म करना, यह था अमारा आज का वीडियो, आप सभी लोगों के लिए, जिम से बाहर भी आ गया, कॉंटेंट ब बनाता रहूं, यह वीडियो उन सभी बिगनर्स को, जो फार्ट लॉस करना चाहते हैं, उनको बहुत हेल्प करेगी, और सुबा सुबा उटके इतनी एक्सराइज तो आप करी सकते हो, इस तरह की वीडियो मैं आपके समक्ष लेके आता रहूंगा, तिल दैन गुडबाई, नमस्ते.